नमस्कार दर्शकों, प्रणाम मित्रों। हमारी YouTube channel अनुभवी पंडित में आज फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज का विषय बहुत ही शुभ है, लाभदायी है और हम आशा करते हैं हमारी YouTube channel के सभी सब्सक्राइबर्स और सभी व्यूअर्स, सभी दर्शकगण, सभी मित्रगण इस शुभ मुहूर्त का, इस शुभ योग का अपने जीवन में श्रेष्ठ लाभ उठाए। हम सबके लिए 2020, 2020 का वर्ष बहुत ही चैलेंजिंग रहा है, मुश्किल वक्त रहा है, लेकिन कहा जाता है there is always a silver lining. तो मुश्किल के इस वक्त में भी एक अच्छा समय, सुनहरा समय आज का दिन लेकर के आया है। आज है 11 अक्टूबर 2020 और आज के दिन एक बहुत ही सुंदर योग बन रहा है जिसे ज्योतिष की भाषा में कहते हैं अखंड रवि पुष्य योग। ये वर्ष में एक बार ही मुश्किल से बनता है या दो बार मुश्किल से बनता है। रवि पुष्य योग तो वर्ष में तीन बार, चार बार, पांच बार, कभी-कभी वर्ष में छह बार भी रवि पुष्य योग आता है, लेकिन अखंड रवि पुष्य योग वर्ष में एक बार या दो बार ही मुश्किल से आता है। पहले मैं आपको समझा दूं कि ये योग क्या होता है, उसके बाद इस योग से क्या लाभ हो सकता है, इस योग का क्या प्रयोग करना चाहिए आपको अपने जीवन में, और विशेष कौन से उपाय करने से इस योग का अत्यधिक लाभ आपको प्राप्त हो सकता है। ये सारी बातें इस वीडियो में मैं आप सबके साथ शेयर करने वाला हूं, इसलिए इस वीडियो को पूरा देखिएगा, साथ में लाइक अवश्य कर दीजिएगा। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारे इस प्रकार के लाभदायी Videos आपको तुरंत प्राप्त हो सके, और साथ में इस वीडियो को अपने मित्र संबंधियों के साथ, फ्रेंड सर्कल के साथ, सोशल मीडिया में शेयर भी अवश्य कीजिए ताकि दूसरों को भी इसका लाभ प्राप्त हो। मित्रों, वैदिक ज्योतिष में नक्षत्र जिसे हम कहते हैं वो 27 नक्षत्र है। वो 27 नक्षत्रों के अंदर सबसे शुभ और कल्याणकारी नक्षत्र माना जाता है पुष्य नक्षत्र। और जब चंद्र पुष्य नक्षत्र में होता है और उस दिन रविवार का दिन होता है तो उसे रवि पुष्य योग कहा जाता है। और जब यह रवि पुष्य योग सूर्योदय से पहले शुरू हो जाए और सूर्यास्त के बाद खत्म हो, तब उसे अखंड रवि पुष्य योग कहा जाता है।
इस वर्ष 2020 में ये तीसरा रवि पुष्य योग है, लेकिन पहला और अंतिम अखंड रवि पुष्य योग है। आज सवेरे साढ़े छह बजे से लेकर के रात्रि के सवा बजे तक ये अखंड रवि पुष्य योग चलने वाला है। और इन, इस रवि पुष्य योग में आप कोई भी कार्य करते हैं उसमें आपको सफलता, लाभ, सिद्धि, वृद्धि और समृद्धि प्राप्त होना सुनिश्चित माना जाता है। सिर्फ एक विवाह का कार्य है जिसके लिए अन्य शुभ मुहूर्त को भी देखना पड़ता है। सिर्फ रवि पुष्य योग के आधार पर विवाह नहीं कर सकते। विवाह के अलावा कोई भी कार्य आप करना चाहे तो इस अखंड रवि पुष्य योग के अंदर बहुत ही शुभ संकेत है, बहुत ही अच्छा समय है, शुभ मुहूर्त है, auspicious टाइम है। इस समय आप कोई भी कार्य करना चाहे, चाहे आपका बिजनेस रिलेटेड कार्य हो, कोई यात्रा संबंधी कार्य हो, कोई खरीदारी करनी हो आपको, कोई प्रॉपर्टी की, कोई वाहन की, कोई आभूषण की खरीदारी करनी हो, कोई व्यापार व्यवसाय में कोई नया प्रोजेक्ट करना हो, कोई नई डील करनी हो, कोई नई पार्टनरशिप साइन करनी हो, कोई इंपॉर्टेंट मीटिंग करनी हो, कोई साधना करनी हो, कोई विशेष जड़ी बूटी का प्रयोग करना हो, तो ऐसे सभी कार्यों के लिए ये अखंड रवि पुष्य योग बहुत ही शुभ है, लाभदायी है। आपको अपने कार्य में वृद्धि, रिद्धि, सिद्धि, समृद्धि अवश्य प्राप्त होगी। ये वैदिक ज्योतिष का ज्ञान हमें कहता है। इस दिन आपको भगवान सूर्य, सूर्य देव का विशेष आशीर्वाद प्राप्त होता है। आप लाल वस्त्र पहन सकते हैं उनका विशेष आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए। अगर इस दिन आप अपने जन्म कुंडली के दोष दूर करने के लिए मंत्र जाप करते हैं तो उसका श्रेष्ठ फल प्राप्त होता है। आपके धन वैभव में वृद्धि होती है, जीवन में आर्थिक समृद्धि आती है। तो संक्षेप में कहूं तो ये बहुत ही बहुत ही बहुत ही शुभ समय है आज का दिन। अखंड रवि पुष्य योग है, इसलिए सूर्योदय से लेकर के सूर्यास्त तक ये पूरा दिन चलने वाला है। तो पूरा दिन आप इसका लाभ ले सकते हैं।
और इस दिन कुछ विशेष उपाय करने से आपको विशेष लाभ प्राप्त हो सकते हैं। तो वो विशेष उपाय कौन से हैं वो मैं आपके बत, आपको बता देता हूं। आज के दिन एक विशेष उपाय आप कर सकते हैं, वो है गाय को गुड़ खिलाना। जी हाँ, आपके घर कोई भी गाय आती है उसे गुड़ अवश्य खिलाइए, इससे आपको आर्थिक लाभ होने की संभावनाएं बढ़ जाएगी। साथ ही आप तांबे के लोटे में जल लेकर के उसके अंदर थोड़ा सा दूध, लाल पुष्प और लाल चंदन डालकर लाल वस्त्र पहनकर सवेरे सूर्य देव को अर्घ्य दीजिए। इससे आप शत्रुओं पर विजय प्राप्त करेंगे, आपके शत्रु कमजोर हो जाएंगे, आप विजयी सिद्ध होंगे अपने कार्यों में, अपने शत्रुओं के आगे आपको विजय प्राप्त होगा। साथ ही आप आज के दिन मंदिर में दीपक जलाएंगे तो आपके कार्यों में आने वाली बाधाएं, रुकावटें दूर हो जाएंगी। आप चाहे मुस्लिम हो, चाहे क्रिश्चियन हो, चाहे हिंदू हो, अगर आप अपने धर्म स्थान में दीपक जलाते हैं तो उससे आपके जीवन में रोशनी अवश्य आएगी। ये आज का रवि पुष्य योग आपको प्रॉमिस देता है। तो ये वैदिक ज्योतिष के आधार पर आज के दिन का जो श्रेष्ठ योग है अखंड रवि पुष्य योग, इसका क्या लाभ आपको प्राप्त हो सकता है, कैसे लाभ प्राप्त हो सकता है, इस विषय में मैंने आपको जो जानकारी दी, आशा करता हूं आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। इससे आपको लाभ अवश्य प्राप्त होगा। इस विषय में आपके कोई भी प्रश्न हो, कोई भी सुझाव हो, कोई भी फीडबैक कमेंट हो, वो आप हमें अवश्य दे सकते हैं इस वीडियो में कमेंट्स के द्वारा। आप किस प्रकार के वीडियो देखना चाहते हैं वो भी आप हमें बता सकते हैं। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए सभी दर्शकों का धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो, इसी शुभकामना के साथ आज के इस वीडियो को मैं विराम देता हूं। अगर आपने अभी तक हमारी YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं की हो तो इसे अवश्य सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को लाइक भी कर दीजिए और इसे अपने ग्रुप्स में, व्हाट्सएप ग्रुप्स में, फेसबुक ग्रुप्स में, टेलीग्राम ग्रुप्स में अवश्य शेयर कीजिए ताकि आपके संपर्क संबंध में रहने वाले लोग भी इसका लाभ उठा सके। धन्यवाद मित्रों, नमस्कार।